हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम है आप सबका Dream Classes में। मैं Dream Classes के लिए मैं कुछ BIOLOGY के क्लासेस लेके आई हूँ, कोर्सेज लेके आई हूँ। जैसे कि मैंने अपने पिछले वीडियो में आपको अपने कोर्स का ओवरव्यू दिया था कि मैं आपको क्या पढ़ाऊँगी, कैसे पढ़ाऊँगी, तो आज मैं उसका चैप्टर वन लेके आई हूँ। मैंने बताया था कि ये जो ट्वेल्थ क्लास का BIOLOGY है उसका कोर्स ओवरव्यू मैंने दिया था आपको। तो आज उस ट्वेल्थ क्लास के BIOLOGY का चैप्टर वन लेके आई हूँ मैं। चैप्टर वन जो है वो है Reproduction In Organism, मतलब जीवों में प्रजनन। तो मैं आज जीवों में प्रजनन का जो ये चैप्टर है वो उसका कुछ हिस्सा लेके आई हूँ आप लोगों के पास। ये पार्ट वाइज में होगा वीडियो क्योंकि ये बहुत बड़ा चैप्टर है। तो, तो ये जो यूनिट है ये टोटल चार चैप्टर्स हैं इस यूनिट में, और चार चैप्टर्स हैं तो ये कम से कम इसमें ऑलमोस्ट तीस क्लासेस लग जाएंगे आपको ये चारों चैप्टर कंप्लीट कराने में। तो आज जो है, आज का जो टॉपिक है वो है Reproduction In Organism, जिसमें मैं टाइप्स ऑफ रिप्रोडक्शन ओवरव्यू एक बार आपको दूंगी, उसके बाद हम धीरे-धीरे आगे बढ़ते जाएंगे इसमें। तो जो रिप्रोडक्शन है, रिप्रोडक्शन अगर आपने क्लास इलेवेंथ का चैप्टर वन पढ़ा है तो चैप्टर वन में जीने के लिए जो जीने एक जीवित ऑर्गेनिज्म है, जीवित ऑर्गेनिज्म का डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक होता है जिससे पहचाना जाता है कि वो जीव है, जीवित है या नहीं है। उस कैरेक्टरिस्टिक फीचर में एक रिप्रोडक्शन भी कैरेक्टरिस्टिक था। तो ये जो प्रजनन है ये जीवों में ही पाया जाता है। सजीव जो निर्जीव है वो तो नहीं कर सकते, सजीव ही करेंगे, जो लिविंग है वही कर पाएंगे रिप्रोडक्शन। तो जो ऑर्गेनिज्म है उसका, किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म का एक कैरेक्टरिस्टिक होता है रिप्रोडक्शन, ठीक है। तो आज हम वो पढ़ेंगे रिप्रोडक्शन में होता क्या है। तो रिप्रोडक्शन जो है एक तरह का बायोलॉजिकल प्रोसेस है जिसमें क्या होता है, जो पहले से ऑर्गेनिज्म है, जैसे मैं हूँ या कोई और ऑर्गेनिज्म है, वो अपने आने वाले जनरेशन को, आने वाले आगे जो पीढ़ी है वो बढ़ाने के लिए क्या करते हैं, बच्चों को जन्म देते हैं। क्यों? क्योंकि हमारा या किसी भी ऑर्गेनिज्म का लाइफ स्पैन तय है। एक बार वो जीवित जब जिंदा होता है, जन्म लेता है, तो उसकी मृत्यु फिक्स है, तो उस मृ-, उनके जन्म और मृत्यु फिक्स होती है। इसलिए उनको आगे जनरेशन को बढ़ाने के लिए, पीढ़ी को आगे बढ़ाने के लिए रिप्रोडक्शन का प्रोसेस जो है बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो रिप्रोडक्शन जो है एक ऐसा बायोलॉजिकल प्रोसेस है जिसमें फॉर्मेशन मतलब ऑफ स्प्रिंग, संतान का जन्म होता है, बच्चों का जन्म होता है। तो मैंने लिखा reproduction is a biological process of formation of offspring, जिसको संतान या संतति भी बोलते हैं, from pre existing organism. Pre existing मतलब जो पहले से ऑर्गेनिज्म है वही रिप्रोड्यूस करते हैं अपने बच्चों को, अपने संतान को, ठीक है। तो ये जो प्रोसेस है इसको रिप्रोडक्शन बोलते हैं और ये प्रोसेस बहुत ही ज़रूरी है स्पीशीज के कॉन्टिन्यूटी के लिए। अगर रिप्रोडक्शन नहीं होगा तो सब एक बार सबका मरना तो तय है, मरने के बाद वो आगे कैसे बढ़ेगा, सब कुछ रुक जाएगा। तो कॉन्टिन्यूटी के लिए, स्पीशीज के कॉन्टिन्यूटी के लिए रिप्रोडक्शन बहुत ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है? क्योंकि हमारे जीवन का एक चक्र है। हम अगर जन, जन्म ले रहे हैं तो हमारा मृत्यु भी होना है। जो जीवन चक्र है उसको हम लाइफ स्पैन भी बोलते हैं। लाइफ स्पैन क्या है? पीरियड ऑफ बर्थ, जन्म से मृत्यु, जो नेचुरल डेथ है उसके बीच में जो फेज होता है, जब हम जन्म ले रहे हैं वहाँ से लेके नेचुरल डेथ के बीच का जो भी ये फेज है इसको हम लाइफ स्पैन बोलते हैं। और लाइफ स्पैन हर ऑर्गेनिज्म का डिफरेंट डिफरेंट होता है। बटरफ्लाई जो तितली है वो एक से दो वीक जिंदा रहती है, ठीक है, उसका लाइफ स्पैन एक से दो वीक का होता है। वहीं हमारा सेवेंटी टू एटी है, आजकल हंड्रेड भी होता है। जो पुराने लोग हैं जिनका इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा है वो हंड्रेड ईयर्स भी जीते हैं, शायद उससे ज़्यादा भी जीते हैं। वहीं पे बैनियन ट्री, बैनियन ट्री हज़ारों साल जीता है, ठीक है। तो हर अलग अलग ऑर्गेनिज्म का, अलग अलग स्पीशीज़ का लाइफ स्पैन अलग अलग है, ठीक है। तो ये था आपका रिप्रोडक्शन। अब जो ये रिप्रोडक्शन का प्रोसेस है, ये जो रिप्रोडक्शन है ये दो तरीके से होता है। ये रिप्रोडक्शन का जो प्रोसेस है ये दो तरीके से होता है। रिप्रोडक्शन जो है या तो एसेक्सुअल होगा या तो ये सेक्सुअल होगा। एसेक्सुअल को हम हिंदी में अलैंगिक बोलते हैं, अलैंगिक प्रजनन, और ये होता है लैंगिक प्रजनन, ठीक है। अब हम देखेंगे एसेक्सुअल क्या है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या है। जैसा कि यहाँ पे लिखा है एसेक्सुअल, ए मतलब बिना, है ना, बिना सेक्स के इन्वॉल्वमेंट के। तो यहाँ पे जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है इसमें केवल एक एक इंडिविजुअल का काम होता है। यहाँ पे सिर्फ एक पेरेंट से बच्चे का जन्म हो जाता है। इसमें ऐसा नहीं है कि मेल भी होना चाहिए फीमेल भी होना चाहिए, ठीक है। वहीं सेक्सुअल, सेक्सुअल में क्या होता है, दो अपोजिट सेक्स चाहिए, मेल और फीमेल, ठीक है। मेल को हम कुछ इस तरह से डिनोट करते हैं साइंस में और फीमेल को हम ऐसे डिनोट करते हैं। तो इसमें दो लिंग चाहिए होता है, मेल और फीमेल अपोजिट। और एसेक्सुअल में केवल एक पेरेंट से ही बच्चों का जन्म हो जाता है। अब चूंकि इसमें सिर्फ एक पेरेंट है तो इसमें कोई फ्यूजन नहीं होता है, मतलब मेल और फीमेल जो है आपस में फ्यूज नहीं करते हैं, मिलते नहीं हैं। और यहाँ पे चूंकि दोनों लिंग चाहिए, मेल और फीमेल दोनों चाहिए, तो इनका फ्यूजन होता है। यहाँ पे फ्यूजन होता है, यहाँ पे फ्यूजन नहीं होता है, ठीक है। तो जो एग्ज़ाम है उसमें सबसे एक सवाल एकदम पक्का आता ही आता है, डिफरेंशिएट Between asexual and sexual reproduction. ठीक है, हिंदी में लैंगिक एवं अलैंगिक प्रजनन के बीच का अंतर बताएं। ठीक है, तो ये एक क्वेश्चन है जो आता ही आता है, इसका आप बहुत आसानी से आंसर दे सकते हो और मैं चाहूँगी कि आप लोग आंसर दे के मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपको इससे रिलेटेड नोट्स चाहिए होगा तो वो भी आप डिमांड कर सकते हैं, आपको नोट्स भी अवेलेबल करवा दिया जाएगा, नोट्स अवेलेबल है सबका। तो ये जो एसेक्सुअल और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बताया मैंने, इसमें क्या चाहिए, इसमें एक ही पेरेंट से काम हो जाता है, इसमें दोनों पेरेंट चाहिए होता है, माता पिता दोनों चाहिए होते हैं। अब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में एक और चीज़ बताना चाहूँगी कि जो इसमें ऑफ स्प्रिंग जन्म लेते हैं, जो बच्चों का जन्म होता है वो बिल्कुल सेम टू सेम अपने माता पिता जैसा ही होता है। जिस त-, जैसे एक एग्जाम्पल ले रही हूँ मैं, ठीक है, एक एग्जाम्पल अमीबा का ले रही हूँ, आप हमेशा से पढ़ते आए होंगे अमीबा। अमीबा कैसे भी आप ड्रॉ कर दो अमीबा बन जाएगा। न्यूक्लियस है इसमें, साइटोप्लाज्म है, फूड वैक्यूल ऐसे, ठीक है। इसमें क्या होता है, रिप्रोडक्शन का जो प्रोसेस है वो क्या होता है इसमें, आ, ये आ, अपने ही बॉडी को जो है दो डिफरेंट बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट कर देता है। ये जो है ये पेरेंट है, ठीक है, पेरेंट बॉडी ही क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है दो अलग बॉडी में, ठीक है। ये डॉटर है, ठीक है, संतान जिसको बोलते हैं, डॉटर सेल्स। तो ये बिल्कुल सेम है, जिस तरह से ये दिख रहा है वैसे ही ये दिख रहा है, लेकिन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ऐसा नहीं होता, आइडेंटिकल नहीं होता है। कुछ फीचर्स सेम हो सकते हैं, जैसे कहते हैं ना बच्चे का आँख पापा पे गया है या नाक मम्मी पे गया है, ठीक है, ऐसा कुछ हो सकता है, लेकिन बिल्कुल सेम टू सेम नहीं हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में बिल्कुल सेम टू सेम ऑर्गेनिज्म का जन्म होता है, सेम टू सेम सेल्स का जन्म होता है। इसको क्लोन्स भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, क्लोन्स भी बोल सकते हैं। ऐसे ऑर्गेनिज्म जो आपस में बिल्कुल सिमिलर हो वो क्लोन्स कहलाते हैं, ठीक है। ये आप नोट कर चुके हैं, ठीक है। अब हम एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में थोड़ा सा ज़्यादा देखेंगे। ये जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है होता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो हमने पढ़ा है, इसमें केवल एक ऑर्गेनिज्म चाहिए होता है, ठीक है। तो जो लोअर लेवल के ऑर्गेनिज्म होते हैं या फिर जो यूनिसेल्युलर होते हैं उसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। लोअर लेवल का ऑर्गेनिज्म जैसे मैं बात करूँ प्रोटिस्टा हो गया, प्रोटिस्टा ग्रुप का आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा five kingdom classification. Five kingdom classification में क्या क्या किंगडम था? पांच। इसमें <clears throat> इसमें था मोनेरा, इसमें था प्रोटिस्टा, फंजाई, एनिमिलिया और प्लांटी। ये लोअर लेवल के ऑर्गेनिजम्स हैं, ठीक है। मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, इसमें क्या होता है? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है। कैसे होता है? थ्रू सेल डिवीजन, ठीक है। इसमें क्या होता है? सेल डिवाइड हो जाता है। सेल क्या हो जाता है? डिवाइड हो जाता है, ठीक है। एक सेल है, ये ब्रेक डाउन होता है इस सेल का दो में, ठीक है। इस तरह से रिप्रोडक्शन होता है। तो ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में प्रोटिस्टा, मोनेरा में जो है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है सेल डिवीजन से, ठीक है। अब हम देखेंगे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का टाइप्स क्या होता है, ठीक है, किस टाइप से हो सकता है। सबसे पहले होता है इसमें बाइनरी फिजन। बाइनरी मतलब दो इक्वल भाग, है ना, बाई, बाई मतलब दो, है ना, दो। और बाइनरी फिजन में टूटना, ये टूटने, टूटना, ठीक है, दो इक्वल पार्ट में टूटना, ब्रेकडाउन होता है एक सेल का दो इक्वल पार्ट में, ठीक है। ये पेरेंट है, ये डाउटर सेल्स हैं, यानी कि संतान कोशिकाएं हैं, ठीक है, ठीक है। तो बाइनरी फिजन में एक सेल जो है आपस में दो भाग में टूट जाता है। एक बात और देख रहे होंगे आप, जो इसमें बाइनरी फिजन में क्या है, जो पेरेंट है वो फिर रहता नहीं है, पेरेंट ही टूट के डॉटर, डॉटर सेल बन जाता है, पेरेंट जो है खत्म हो जाता है, ठीक है। तो बाइनरी फिजन ये जब एक, ये एक ऐसा एसेक्सुअल और अलैंगिक प्रजनन का टाइप है जिसमें एक सेल मतलब पेरेंट सेल जो है वो ही टूट जाते हैं दो अलग-अलग इक्वल डॉटर सेल्स में, ठीक है। इसका एग्जाम्पल अमीबा, पैरामीशियम, ठीक है। अब दूसरा जो है हमारा वो है बडिंग। बडिंग मतलब बड का बनना, ठीक है। एक ऑर्गेनिज्म है उसमें बड डेवलप हो जाता है और वही ग्रो करके नए डॉटर सेल को जन्म देता है। इसमें क्या होता है, इसमें एक ऑर्गेनिज्म है मान लो ये, ठीक है, इसका ये न्यूक्लियस हो गया, इसके ऊपर क्या होता है, बड डेवलप हो जाते हैं, ठीक है, ये बड डेवलप हो गया। अब ये छोटा है, धीरे धीरे अगले स्टेप में ये बड क्या करेगा, ग्रो करेगा, ठीक है, थोड़ा बड़ा हुआ। फाइनली जब इसका प्रॉपर ग्रोथ हो जाता है तो ये अपने पेरेंट्स से क्या होता है, डिटैच हो जाता है, अलग हो जाता है, ठीक है। अब इसमें क्या है, पेरेंट बॉडी जो है वो रह रहा है और उससे फिर एक अलग सा डॉटर सेल बन रहा है। तो ये बडिंग प्रोसीजर है कि एक स्मॉल बड ग्रो करता है पेरेंट बॉडी पे, वो धीरे धीरे ग्रो करके अपने पेरेंट बॉडी से अलग हो जाता है ग्रोथ के बाद। तो इसका एग्जाम्पल जो है वो है यीस्ट, यीस्ट इसका एग्जाम्पल है, ठीक है। अब बात करते हैं दूसरे प्लांट और फंजाई की। प्लांट्स और फंजाई में लोअर लेवल के प्लांट्स जो है वो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं। तो प्लांट्स और फंजाई की बात करें तो उसमें जो है ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है स्पेशल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर के थ्रू होता है, ठीक है, स्ट्रक्चर्स होते हैं, ठीक है, स्पेशल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स बोलते हैं, ठीक है। आ, जो मान लो जैसे ये कोनिडिया हो गया, ये भी एक स्पेशल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स है। ये पेनिसिलियम नाम के एक ऑर्गेनिज्म के अंदर होता है। जू स्पोर्स, इसके अलावा गेम्यूल फॉर्मेशन होता है, ठीक है। और जो प्लांट्स हैं, पौधे में क्या होता है, उनके डिफरेंट पार्ट्स के थ्रू भी हम एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर सकते हैं। जैसे कि रूट हो गया, रूट से हो कर सकते हैं, स्टेम से कर सकते हैं, आप लीफ से कर सकते हैं, है ना। तो ये जो है प्लांट में, तो इसको हम वेजिटेटिव प्रोपोगेशन भी बोलते हैं। इस प्रोसेस को हम वेजिटेटिव प्रोपोगेशन भी बोलते हैं, ठीक है। तो मैं अभी आपको बताऊंगी कि प्लांट्स में ये रूट से क्या क्या हो सकता है, स्टेम के किस किस पार्ट से हो सकता है, लीव्स के किस किस पार्ट से हो सकता है और क्या क्या पार्ट होते हैं, ठीक है, ये आप नोट कर लें। तो अब हम बात करने जा रहे हैं डिफरेंट वेजिटेटिव पार्ट की और उसके एग्जाम्पल की कि किसमें किस वेजिटेटिव पार्ट से एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है प्लांट्स में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं रूट्स की। रूट्स के थ्रू भी रिप्रोडक्शन हो सकता है, रूट्स के थ्रू भी नए प्लांट का जन्म हो सकता है और वो किस किस में हो सकता है? डालिया और गोवा। नोट्स में और भी एग्जाम्पल दे रखे हैं, अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप डिमांड कर सकते हैं, आपको नोट्स अवेलेबल किया जाएगा। दूसरा जो है हमारा स्टेम है। स्टेम जो है, स्टेम में डिफरेंट पार्ट्स होते हैं। ट्यूबर, ट्यूबर नाम होता है पोटैटो, अगर पोटैटो में हो रहा है स्टेम के थ्रू तो ट्यूबर कहते हैं उसको। अनियन में बल्ब होता है। इसी तरह कोलोकेशिया, अरबी, अरबी को हम कोलोकेशिया बोलते हैं, अरबी को, ठीक है। तो उसमें कौन से होता है? जिंजर, अदरक में जो है राइजोम होता है। देखो अदरक कैसा होता है, कभी देखा है अदरक इस तरह से होता है ना, इसमें क्या बने होते हैं, कुछ इस तरह से है ना, कुछ इस तरह से होता है नोड्स, ये इसको नोड्स बोलते हैं, ठीक है। इसको कट करके और लगा दिया जाता है तो नया प्लांट ग्रो हो जाता है, ठीक है। इसी तरह सकर, मिंट में सकर होता है, पुदीने के पत्ते में, पुदीना का जो प्लांट होता है उसमें सकर के थ्रू नया प्लांट आप ग्रो कर सकते हैं। जैस्मीन जो है स्टोलोन से ग्रो हो सकता है और वहीं पिस्टिया जो है ऑफसेट से ग्रो हो सकता है, ठीक है। इसी तरह ऐसे भी प्लांट हैं जिसके पत्तियों के थ्रू भी आप नए प्लांट ग्रो करते हैं। ब्रायोफाइलम की पत्तियां जो है कुछ इस तरह की होती है और इसके पत्तियों पे ही नया प्लांट जो है वो ग्रो करना शुरू कर देता है पत्तियों के किनारों में, ठीक है। तो ब्रायोफाइलम एग्जाम्पल है, ठीक है। बुलबुल के थ्रू लिली में, लिली में बुलबुल के थ्रू होता है। और वैसे ही एक्वेटिक प्लांट जो पानी में रहने वाले प्लांट है, एग्जांपल यूट्रिकुलेरिया, उसमें ट्यूरियंस के थ्रू होता है। ट्यूरियंस जो है बर्ड होता है, एक फ्लेशी ब्लड बर्ड अवेलेबल होता है, ठीक है। तो ये था वेजिटेटिव पार्ट और उसके एग्जाम्पल। अब मैं आपको जो बताने जा रही हूँ, एक बहुत अच्छी चीज़ बताने जा रही हूँ जो अक्सर एग्जाम में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछता है, उसके बारे में। वाटर हायसिंथ, वाटर हायसिंथ नाम का एक प्लांट है, ठीक है, वाटर हायसिंथ, ठीक है। वाटर हायसिंथ को टेरर ऑफ बंगाल भी बोलते हैं, हिंदी में बंग, बंगाल का आतंक। अब हम बात कर रहे हैं वाटर हायसिंथ के बारे में। इसको बंगाल का आतंक क्यों कहा जाता है? इसको इसकी बहुत सुंदर सुंदर पत्तियां और जो फ्लावर्स थे उसके लिए इंडिया में इंट्रोड्यूस किया गया था। बट ये क्या करता है, ये किसी भी स्टैंडिंग वाटर, मतलब रुका हुआ पानी वाला जगह, जैसे कोई तालाब हो गया, कोई नदी रुकी हुई है, उसमें क्या होता है, उसके सरफेस पे, नदी के सरफेस पे, तालाब के सरफेस पे क्या होता है, ये पूरा बहुत जल्दी जल्दी रिप्रोड्यूस करता है, इसका रिप्रोडक्शन रेट बहुत ज़्यादा है और बहुत जल्दी करते हैं ये, ठीक है, रिप्रोडक्शन रेट, ठीक है। तो ये पानी के जो है ना सरफेस पे ये पूरा एकदम कवर कर लेते हैं सरफेस को, और पानी से सारा ऑक्सीजन सोक कर लेते हैं, जिसकी वजह से अंदर रहने वाली फिशेज और जो एक्वाटिक प्लांट है उनका डेथ हो जाता है। तो इसलिए इसको बंगाल का आतंक भी बोला जाता है और ये कई बार पूछा गया एग्जाम में, तो इसको आप लोग अपने दिमाग में बिठा ले। Water hyacinth, terror of Bengal किसको कहा जाता है? वाटर हाइसिंथ को। बहुत सारे एसएससी के एग्जाम में, नीट के एग्जाम में, बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा गया है। तो लोअर ऑर्गेनिज्म में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का जो मेथड है वो बहुत ही कॉमन है। हायर ऑर्गेनिज्म में सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं ऑर्गेनिज्म, और सेक्सुअली रिप्रोडक्शन, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है हम अपने नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। तब तक के लिए आप लोग पढ़ना, कोई भी क्वेश्चन कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं मुझसे, और अगर आपको इसका नोट्स चाहिए तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख के अवेलेबल करवा सकते हैं। आप Dream Classes के एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं, एप्लीकेशन अवेलेबल है ऐप स्टोर में Dream Classes का, वहाँ आपको सारा ये वीडियो जो है अवेलेबल है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।